दोस्तों ये बात तो आप लोग जानते हो कि बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि किंग खान शाहरुख खान के फिल्म पठान को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए सात दिन हो चुके हैं। यानी कि भैया इस फिल्म ने फाइनली अपना पहला हफ्ता बॉक्स ऑफिस पर कंप्लीट कर लिया है और भाई पहले हफ्ते के माध्यम से इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस से जो नेट कलेक्शन कर लिया है वो आंकड़ा है 328 करोड़ 54 लाख रुपए का। यानी कि भाई इस फिल्म का सिक्का पहले हफ्ते में बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही जबरदस्त तरीके से चला है। तो भाई अब इस फिल्म का दूसरा हफ्ता शुरू हो चुका है आठवें दिन की मदद से। तो भैया इस फिल्म का आठवां दिन बॉक्स ऑफिस पर कैसा जाने वाला है, चलिए मैं आपको बताता हूं इस फिल्म की ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट और भाई आठवें दिन के एडवांस बुकिंग कलेक्शन रिपोर्ट के माध्यम से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction में। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं इस फिल्म के एडवांस बुकिंग कलेक्शन रिपोर्ट के माध्यम से। तो दोस्तों पठान को लेकर यह जानकारी हम लोगों के सामने आ रही है कि भैया इस फिल्म के आठवें दिन के लिए भैया हिंदी लैंग्वेज में one lakh eighty five thousand nine hundred sixty four ticket जो हैं वो ब्लॉक और अनब्लॉक सीट्स के माध्यम से बेचे जा चुके हैं, जिसके मदद से यह फिल्म केवल हिंदी लैंग्वेज में ही आज three crore sixty three lakh sixty five thousand eight hundred three का बिजनेस बॉक्स ऑफिस पर एडवांस बुकिंग के मदद से कर रही है। उसके बाद तेलुगु लैंग्वेज के माध्यम से भी इस फिल्म के आठवें दिन के लिए 29,297 टिकट जो हैं वो ब्लॉक और अनब्लॉक सीट्स के माध्यम से भेजे जा चुके हैं, जिसकी मदद से यह फिल्म तेलुगु लैंग्वेज में आठवें दिन बॉक्स ऑफिस पर thirty seven lakh five thousand six hundred twenty three का एडवांस बुकिंग हासिल करती नजर आ रही है। उसके बाद तमिल लैंग्वेज में भी इस फिल्म के 8,326 टिकट जो हैं वो आठवें दिन के लिए बेचे जा चुके हैं ब्लॉक और अनब्लॉक सीट्स की मदद से, जिसकी मदद से ये फिल्म भाई आठवें दिन तमिल लैंग्वेज में nine lakh twenty two thousand six hundred forty का बिजनेस करती नजर आ रही है। यानी कि भाई इन तीनों लैंग्वेजों के माध्यम से इस फिल्म के आठवें दिन के लिए two lakh twenty three thousand five hundred eighty seven ticket जो है वो पूरे इंडिया में बेचे जा चुके हैं ब्लॉक और अनब्लॉक सीट्स के माध्यम से, जिसकी मदद से ये फिल्म भाई आठवें दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर four crore ten lakh ninety four thousand ninety six का एडवांस बुकिंग हासिल कर रही है। देन उसके बाद इस फिल्म को लेकर ये जानकारी हम लोगों के सामने आई है कि भैया आठवें दिन भी इस फिल्म को भैया बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही शानदार ऑक्यूपेंसी रेट भी मिला है। यानी कि इस फिल्म को हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से जो आज मॉर्निंग के शो में ऑक्यूपेंसी रेट मिला था वो आंकड़ा था 10.86% का। उसके बाद आफ्टरनून के शो में इस फिल्म को जो आज ऑक्यूपेंसी रेट मिला है हिंदी लैंग्वेज में वो आंकड़ा है 11.71% का। और इवनिंग के शो में आज इस फिल्म को जो ऑक्यूपेंसी रेट मिला है हिंदी लैंग्वेज के माध्यम से वो आंकड़ा है 18.31% का। देन उसके बाद तेलुगु लैंग्वेज में भी इस फिल्म को आज मॉर्निंग के शो में हिंदी लैंग्वेज से ज्यादा का ऑक्यूपेंसी रेट मिला है मेरे भाई, यानी भैया 29% का ऑक्यूपेंसी रेट इस फिल्म को मॉर्निंग के शो में मिला।
उसके बाद आफ्टरनून के शो में इस फिल्म को 27.77% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला और उसके बाद इवनिंग के शो में इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज के माध्यम से 32.69% का ऑक्यूपेंसी रेट मिला है। देन उसके बाद तमिल लैंग्वेज में इस फिल्म को जो आज मॉर्निंग के शो में ऑक्यूपेंसी रेट मिला है वो आंकड़ा है 16.67% का। उसके बाद आफ्टरनून के शो में इस फिल्म को जो आज तमिल लैंग्वेज में ऑक्यूपेंसी रेट मिला है वो आंकड़ा है 16.28% का। और उसके बाद इवनिंग के शो में इस फिल्म को जो आज तमिल लैंग्वेज ऑक्यूपेंसी रेट मिला है वो आंकड़ा है 19.07% का। यानी कि भैया इतना बेहतरीन ऑक्यूपेंसी रेट लेते हुए, इतना जबरदस्त एडवांस बुकिंग लेते हुए यह फिल्म भाई आठवें दिन भी बॉक्स ऑफिस पर 20 करोड़ से लेकर 21 करोड़ तक का आंकड़ा पार करती नजर आ रही है, जिसकी मदद से यह फिल्म आठवें ही दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस से 350 करोड़ का नेट कलेक्शन हासिल करने वाली है। यानी आठवें दिन ही ये फिल्म भैया इंडिया से 350 करोड़ का बिजनेस कर लेगी, ये खबर निकल के आई है आज इस फिल्म के एडवांस बुकिंग और ऑक्यूपेंसी रेट के माध्यम से। यानी भैया ये फिल्म इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की वो पहली फिल्म बनने जा रही है जो कि भैया आठवें दिन ही ये जादुई आंकड़ा बॉक्स ऑफिस पर छूने में कामयाब होने वाली है। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से बताइएगा, क्या ये फिल्म दूसरे फ्राइडे से पहले ही 400 करोड़ का आंकड़ा बॉक्स ऑफिस पर छूकर दिखा देगी? अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।